So Hello Student, कैसे आप लोग? आप लोग का exam chemistry का होने बाला है और इसी regarding आज का ये video है जैसे कि अप लोग देख से रहे हैं First semester Diploma Engineering Exam Nisar तो हम लोग यहाँ पर पिछले 5-6 साल का question paper हम लोग यहाँ पर देखेंगे और proof के साथ हम लोग ये topic को question को choose करेंगे जो कि आपके exam में repeatedly आता है और आपको live में दिखाऊँगा कि कौन सा question आपके लिए most important है और आपको क्या पढ़के जाना है जिससे कि आपके marks improve हो सके और आप exam में बहतर marks ला सके तो चलिए देखते हैं हमारा important question का video है most important तो चलिए question नमद 2 से start करते है यह long question यहां से start होता है और बाकी mcq है तो mcq को अभी पर ध्यान नहीं मैं दे रहा हूँ अभी question पर ध्यान दे रहा हूँ तो यहां पहला question आपका देख रहा है define electrovalent and covalent bond with suitable example and different between them और उसको distinguish करना है उनके बारे में difference बताना है फिर आपका क्या right electronic configuration तो आपको electronic configuration अवाव principle के according आना चाहिए 30 तक आपको याद होना चाहिए 30 atomic number तक आपको एकदम पूछा ही जाएगा तो यहां पर आप देख सकते है cu, cr, cl और ca तो यह आपका 16 marks का question था फिर आपका आता है short notes तो short notes में आप यहां पर देख सकते है Faraday's laws of electrolysis इस पर आपको short notes लिखना है और यह law बहुत important है नेक्स आपका global warming and their effect तो global warming के बारे में तो सब कोई जानता है और उसके क्या क्या effect है इसको भी आपको ध्यान देना है और इसके बारे में short notes लिखना है तो आप लोग practice करके जरूर जाए ताकि आप लोग examson hall में लिख सके नेक्स आपका bio medical based जो कि आपको दिख रहा है C में दिख रहा है bio medical based फिर आपका BOD biological oxygen demand most important है इसको भी आप लोग एकदम करके जाए नेक्स question आपका यहां पर है for manufacture of alloy तो alloy क्या है और कैसे हम लोग alloy को extract करते हैं यह आपको बताना है B part आपका है what is air pollution discuss their sources how they affect man and environment ठीक है तो air pollution क्या है क्या sources है कैसे man और environment को यह affect करता है यह भी आपको बताना है next question हम लोग यहां पर देख लेते most important write the composition and usage of the following alloy अब यहां पर brass German silver gun metal इसका क्या composition है कौन-कौन सा metal यूज हुआ है यह सब आपको discuss करना percentage जितना है उसको एकदम लेकर यूज करना है ठीक है इसका application सारा इसमें detail में लिखना है आपका answer तो कुछ-कुछ यहां पर most important है जैसे German silver हो गया gun metal हो गया brass हो गया यह सब most important alloy है next is bring out the difference between thermoplastic thermosetting plastic discuss engineering application of plastic most important है यह paper में आपका आने वाला है आप लोग इसको लिख लीजे कहीं पर मैं यह guarantee लेता हूँ यह आपका paper में आएगा next है discuss briefly the process of vulcanization of rubber तो rubber का vulcanization में क्या process है यह भी आपका most important question है हर बार exam में इसको पुछा जाता है difference between natural rubber और synthetic rubber इसके बाद आपको यहाँ पर B में आपका numericals है 0.1948 gram of copper is deposited by current of 0.2 ampere in 50 minutes तो what is the electrochemical equivalent of copper तो यह आपको एक दो numericals भी आपको इससे related बना लेना है अगर difficulty आ रहा है तो 4-5 आप बना सकते है और आपको concept पता चलना चाहिए जब तक पता नहीं चले आप question को छोड़ना नहीं है निक्स्ट को सब्सक्राइब देख लेते हैं डिफाइन अवाव प्रिंसिपल और यह आपका लेटिस पैटन पर है जो न्यू स्लेवर से उस पर यह आधारी था तो डिफाइन अवाव प्रिंसिपल राइट हूंस रूर्स और अप्लिकेशन मोस्ट इंपॉर्टन है इससे रेटेड है तो यह आवाला आपको जरूर मिलेगा डिसकस्ट एलक्रोकेमिकल सिरीज वाट इस इंपॉर्टन अप्लिकेशन और यह आपका हो गया अब हम लोग लेता हूं कि नेक्स्ट अम लोग यहां पर देख लेते को सब्सक्राइब टूफिसमें स्टार्ट कर रहा हूं दूसरा पेपर से और यह मुस्ट इंपॉर्टन को सब्सक्राइब है अब आपको यहां पाद दिख रहा है डिफेंसे विद्विन इलक्टो वैलें और अन को आपको आना चाहिए नेक्स्ट आपका इलक्रोनिक कंफ्रिगेशन जो कि मैंने पहले ही बताया था फ्रॉम वन टू थर्टी अटॉमिक नमबर यह आपको विद रिस्पेक्ट टू इनर्ट गैस सिम्बॉल्स तो देखिए यहां पर तो किलियरी मेंशन किया गया वन टू थ च्कुल को ऐसे प्रिजिटियान अएकसं में चैन कुछ रहेंगे लिख लिए लिखनी है लिश्ट करेंब करेंगे लिए त्याइप करें पॉजिछन इसके बाद को पॉलिशन से ही पूचिए कि क्या इसका इसका कंट्रोल है कॉस्ट है और क्याक्स पड़ता है इन्वारमि प्रूंसन एक टॉपिक है आपको अच्छे सब पढ़ लेना इसको क्या पॉद्टन है क्या टाइब से और क्या कौज लिए मैं सारा आपको डीटल में एक कमप्लीट पढ़ लेना यह नहीं कि इसी पॉद्टन के बारे में पढ़ लिए वाड़िस पॉल्यूशन और टाइप से ऐसा नहीं पॉल्यूशन पढ़ना है क्या टाइप से वह पढ़ना है क्या क्या होता है कैसे कंट्रोल कर सकते हैं इतना डीटेल में आपको पढ़ना होगा और वह आपको लिखना भी होग तभी आपको यहाँ पर मार्क्स मिलेंगे सही से यह आप लोग अभी डिप्लोमा में है तेंथ या नाइन का पेपर नहीं आपका चलिए प्रिवेस एर के कुछ रिपीटर को से यहाँ पर देख लेते हैं यहाँ पर देख सकते ओंटार कॉंटर नंबर टाइप सब्सक्राइब तो आपको कौंटर नंबर हूंस रूड अववा फिंसिपल यह सारा कॉंसर्प आपको किलियर होना चाहिए अब यहाँ पर देखिए गा तभी आपको पता चलेगा और आपका वीडियो में कोई भी आप नोड कोई भी ऐसा बात नहीं है जो कि आपके एक्जाम से रेटेड नहीं है तो पॉलिशन से आपको यहाँ पर हो गया डिफाइन पॉलिशन एफेक्ट करता है इंवार्मन में एनिमल में प्ल संपोजिशन और यूजे जॉब तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ब्रास गन मेंटल ब्रॉंच यह इंपोर्टेंट मेंटल एलो है तो यह रिपेटेडली पुछे जाते है इनको करने के बाद ही आप कोई और मेंटल या फिर और आरोई को चूज किसेगा निश्ट अब कहा है डिसकस लस्टर डक्र ट्रीटिएं मैलिएव इती ये सारव पापरटी जो मेंतल है तो मैगनिकल प्रॉपरटीज और आपका पूर्ट सकता है मेंटल का मेंटल को बहुत सारा प्रोपरटीज है कम से-कम 10 प्रोपरटीज है तो दस आपको याद रखना चाहिए य प्लास्टिक्स प्लास्टिक क्या है formation of plastic by addition and condensation तो दो प्रोसेस एडिसन और condensation और एक्जामपल के साथ आपको करना है और थर्मो प्लास्टिक थर्मो सेटिंग प्लास्टिक यह जो वर्ड में बता रहा हूं यह बहुत क्योंकि आपको प्लास्टिक किया है और इसमें क्या-क्या एक्जामपल आते हैं अब देखिए आपका सौर्ट नूट्स आपको फिर से आ रहा है और सौर्ट नूट्स में आपका यहां पर देख सकते हैं फैराडे लॉज ओविलक्रोलाइस मोस्ट इंपोर्टन यह आपका ल इस अब कोशन आप लोग खुझ से भी सोच के लिख सकते हैं ऐसा नहीं कि आप आपको अगर कुछ पॉइंट नहीं आ रहा तो आप अपने से भी बनाकर लिख सकते हैं कोई सुनिया चलिए निक्स कोशन पर चलते हैं यहां पर नेक्स कोशन आपको दिख रहाए वाट इस मिस्क इल्याक्टवेलंट और को वर आपको यहां पर डिवाइन करना तो यह आप डिफ्रेंट में पढ़ इसे यसे अरों प्लास्टिक से रिलेटेड हैं और यह आपका important है तो इसको आप लोग जरूर करके जाना निश्ट है short notes तो short notes आप देख सकते हैं आपका rubber, backlight, polythene इसके बाद आपको green house, environments related आपका question रहेगा यह आप ध्यान रखिए environments related, pollution, air pollution या फिर greenhouse effect, glomer warming यह सब आपका रहेगा बाकी metallurgy और backlight and polythene यह सब भी आप लोग देख के जाईएगा, यहाँ पर आप लोग एक paragraph पढ़ लीजेगा सही से और उसी में से आपको लिखना है, short notes है, ज्यादा बड़ा भी नहीं लिखना है और ज्यादा छोटा भी नहीं लिखना है, next set आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपका electrovalent or covalent bond repeat हो रहा है, तो इसको आप लोग जरूर करके जाना है, ठीक है, यहाँ पर electronic configuration तो यह तो करना ही है, Arrhenius ठीक है, यह वाला side बता दिया मैंने, चलिए next question paper पे चलते हैं, निश question paper में आप लोग देख सकते हैं, water alloys, तो alloys बताना alloys किया है, कैसे manufacture होता है, इसके बाद brass, german, silver और gun matter यह भी आपको alloy में पढ़ के जाना है, प्लास्टिक आप लोग पढ़ लीजेगा most important है, thermosetting और thermoset plastic, plastic क्या होता है, क्या process है, यह आपको करके जाना है, vulcanization हम लोग क्यों करते हैं, क्या फाइदा है, natural rubber और synthetic rubber यह differentiation है, यह आपका आएगा, ठीक है, चलिए next आप देखते है, differentiate between BOD and COD, तो यहाँ पर आप इसका answer भी आप यहाँ पर देख सकते है, तो आप यहाँ पर इसको point wise लिख लिज़ेगा, अगर आपके पास कोई reference book है, तो आप वहाँ से भी लिख सकते हैं, Greenhouse effect, जो कि मैंने पिछले वीडियो, पिछले question में आपको बताया था, इसका भी यहाँ पर answer आपको दिया गया है, अगर आपके पास answer नहीं है, तो आप इससे लिख सकते हैं, नेक्ट आपका है, electrovalent and covalent, यह आपका जरूर important question है, इसको आपको करके जाना है, electrovalent क्या है, covalent क्या है, differentiation के through आप इसको पर सकते हैं, question wise पर सकते हैं, और electronic configuration आपको लिखना है, देखें, यहाँ पर mention किया गया है, दिख रहा ये, इसके according लिखना है, CA20 दे दिया गया है, इसके according लिखना है, जैसा जैसा दिया रहाएगा, अगर positive है, अगर cation दिया हुआ है, तो एक कम कर दिजेगा, और अगर minus दिया हुआ है इसमें, तो एक आप बढ़ा दिजेगा, ठीक है, यह ऐसे लिखना है, short notes भी आप यहाँ पर देख लिए, यह important है, आप इसको जरूर कीजेगा, यह global warming भी important है, और यह सारा important है यहाँ पर जितना भी आपको बताए जा रहा है, चलिए यह हो गया, बाकी आप कर सकते हैं, अब यहाँ पर देखे, short notes, यह आपका repeat हो रहा है, BOD, BOD आपका repeat हो रहा है, तो BOD को आपको एकदम करके जाना है, फिर आपका green house gas, यह आपका repeated हो रहा है, तो इसको भी आपको करके जाना है, बाकि आप इसको यहां से इसकी कर सकते हैं है कि अब यहां पर यह आपका को संटिया और I back डाइ से नगेस नेश्ट आप यहां पर देख सकते हैं को सिंगते क्टर कंस्ट्रक्शन and working alive यह आप पड़ सकते हैं कि इसकी वाद लक्टॉडाइसे लीग करके ही जाना एकदम एक्स्प्लेंद एक्ट्रोलाइस और एक्वस सी यू एसफोर सॉल्यूशन कॉपर सल्फेट यूजिंग प्लैटिने मेलेक्ट्रोड और यहां पर आप देख सकते प्रॉपर्टी जन अप्लिकेशन ऑफ डूरा अल्मोनियम जर्मेन शिल्वर तो यह जर्मेन शिल्वर डूरा अल्मोनियम गन मेटल और ब्रास ब्रोंच मुस्ट इंपोर्टेन इसको आप लोग छोड़ना नहीं है एक निस्ट आपका है पाउडर मेटलरजी ऑफ एलोई मेकिंग तो एलोई मेटलरजी प्रॉसेस है वह आपको पता होना चाहिए क्या प्रॉसेस से टेक्नीक से यह आप पढ़के जाना है और आप यहां पर प्रॉर्डिक टेवल यानि की एक्टॉम में यह वह मॉडल और पर सकते हैं इसको आपको एक्स्पेंड बोला गया तो उसको आपको एक्स्पेंड करना कौन साइंटिस्ट थे क्या डेट अपको इंपॉर्टन डेट याद रख की जाना है पॉइंट वाइस बस लिख देना है आपको कि एक्स्पेंड बोस मॉडल ऑब एक्टॉम में राइट डाउन इस लिमिटेशन ठीक है तो बोस के बारे में आप एक टॉपिक पढ़िएगा को सिन वाइस आप पर सकते हैं टॉपिक पढ़िएगा बोस का मॉडल ए देफिनेशन पॉस्चुलेट डाइग्राम लिमिटेशन सब एक जगह रखना है पढ़ना है इसके बाद उस से रेलेटर कोसन आपको देखने बनना स्टार्ट हो जाएगा नेश्ट आपका है राइड डाउन कॉन्फिकेशन तो यहाँ पर जैसे मैंने बताया था यह जो ए आपको आना चाहिए एक तरी माइनस रहेगा उसको लिखने आना चाहिए नॉर्मल तो आप लिख लिएगा हमको पता है प्लस में आपको तीन कम लेना है यह आप ध्यान रखेगा गलती नहीं करना है तो इल्यक्ट्रोनिक कॉन्फिगरेशन से आपको एकदम आना चाहिए चलिए यह इतने कुशन मैंने बताया इसको अगर आप कम्प्रीटली पढ़ लेते है या फिर आपको याद है रिवाइस कर लेते है तो डिफिनेटली है आपके मार्क्स आने से कोई नहीं रोख सकता चलिए आप लोग रिवाइस कीजिए और आपको एक्जाम के लिए बेस तरफ लब